हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि CA Intermediate में पासिंग परसेंटेज का जो क्राइटेरिया है वो क्या है, यानी कि पास होने के लिए कितने नंबर चाहिए। अगर हम एक ग्रुप देते हैं उसका पासिंग परसेंटेज क्राइटेरिया क्या होगा, दो ग्रुप देते हैं तो उसका पासिंग परसेंटेज क्राइटेरिया क्या होगा, ठीक है, और एग्जम्पशन क्या होती है, कैसे वो कैरी फॉरवर्ड होती है, ये सारी बातें क्या हैं कि इस वीडियो में हमारे डिस्कस हो जाएंगी, ठीक है जी। और मैं बता दूं कि मेरा नाम है जगदीप अरोड़ा। अगर आप इस चैनल में न्यू हैं, पहले चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि आने वाले समय में आपको ऐसी videos का फ़ायदा मिलता रहे। तो चलिए, तो देखिए CA Intermediate में अगर पासिंग परसेंटेज की बात करें तो सबसे पहले तो ये है, जैसे आपको पता ही है कि मिनिमम जो मार्क्स चाहिए होते हैं, क्या है मिनिमम मार्क्स, ठीक है, हर पेपर में ईच सब्जेक्ट वो कितने चाहिए होते हैं, 40, ठीक है जी। अब मैक्सिमम मार्क्स कितने होते हैं, ठीक है, हर पेपर जो होता है वो कितने मार्क्स का होता है, 100 मार्क्स का। हर एक पेपर 100 मार्क्स का है। पास होने के लिए जो मिनिमम मार्क्स चाहिए वो 40 चाहिए। और हाँ, एग्रीगेट जो मार्क्स चाहिए होते हैं, एग्रीगेट जो मार्क्स चाहिए होते हैं वो चाहिए होते हैं हमें 50%। पहले तो ये समझिए, ठीक है। अब हर पेपर 100 नंबर का, मिनिमम मार्क्स चाहिए 40, एग्रीगेट चाहिए 50%। तो स्टेप बाय स्टेप हम कई सारी सिचुएशन डिस्कस करेंगे ताकि आपको 3 से 5 मिनट के अंदर ये सारा क्लैरिटी हो जाएगी कि हाँ भी पासिंग परसेंटेज क्राइटेरिया क्या होता है, एग्जम्पशन का क्या सिस्टम होता है और कैसे वो कैरी फॉरवर्ड होती है। बस आप लास्ट तक वीडियो में जुड़े रहिए, ठीक है। अब मान लीजिए कि आप सिंगल ग्रुप देते हैं, सिंगल ग्रुप आप देते हैं, ठीक है, तो आपके एक पेपर में आए 50, एक में आए मान लीजिए 56, 56, एक में आपके आगे आप मान लीजिए 56, अगले में आपके आगे 40, ठीक है। तो पहले आप टोटल लगाइए कि टोटल कितना बना आपका। यहाँ पे टोटल बन गया, ठीक है, 50, फिर 56 है, फिर 56 है, ठीक है, ये आपका आ गया 162, ठीक है, ये आपका आ गया 202, ठीक है, 202। अब इसमें क्या है कि आप हैं पास। अब पास कैसे हैं कि हर पेपर में आपको कितना चाहिए, ठीक है, आपको चाहिए हर पेपर में कम से कम 40 और एग्रीगेट कितना चाहिए 50%। तो पहले चेक कर लिया कि हर पेपर में 40 है, yes yes yes, minimum 40 marks हर पेपर में है, और एग्रीगेट जो है वो आउट ऑफ 400 जो है वो कितने चाहिए हमें पास होने के लिए, 200 यानी 50%। तो 202 नंबर हमारे हैं, तो हम क्या हो गए पास, ठीक है। ये बात है सिंगल ग्रुप की। अब मान लीजिए कि आपने दिया सिंगल ग्रुप ही है, दिया सिंगल ग्रुप है, ठीक है, मार्क्स कैसे आते हैं, मान लीजिए 50 आए, ठीक है, यहाँ 59 आए, यहाँ 59 आए, यहाँ पे कितने आ गए 39। अब मार्क्स कितने हुए आपके, ठीक है, 50 और 59, ठीक है, और फिर 59, ठीक है, ये आपके हो गए 168। और नेक्स्ट कितने आए 39, ये आपके कितने हो गए, ठीक है।
हो गए टू हंड्रेड सेवनटीन, ठीक है, ये आपके दो सौ सत्तारह नंबर हो गए। अब देखिए इसमें क्या है कि आपका जो एग्रीगेट है वो तो फिफ्टी परसेंट बन गया, एग्रीगेट जो है वो फिफ्टी परसेंट बन रहा है, पर दिक्कत कहाँ पे आ गई कि हर पेपर में जो आपको चाहिए थे फोर्टी मार्क्स वो नहीं आए। यहाँ पे आपके क्या है कि फोर्टी मार्क्स नहीं है, तो ये ग्रुप क्या हो गया, फेल। ये ग्रुप क्या हो गया, फेल। ये ग्रुप आपका क्लियर नहीं हुआ, तो जस्ट एक नंबर के कारण ये ग्रुप आपका रह गया। और यूजुअली होता भी ऐसे ही है कि एक नंबर से रह गया, दो नंबर से रह गया, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम। नेक्स्ट में क्या है कि मान लीजिए यहाँ फिफ्टी आए आपके, यहाँ फिफ्टी नाइन आए, यहाँ सिक्सटी वन आए, यहाँ पे थर्टी नाइन आए, ठीक है। अब मार्क्स आपके कितने हो गए, यहाँ पे हो गए टू हंड्रेड नाइनटीन, ठीक है, दो सौ उन्नीस नंबर यहाँ पे आपके हो गए। बट यहाँ पे फिर वही दिक्कत है कि आपके एक पेपर में क्या है कि फोर्टी परसेंट से कम है, ठीक है। एक पेपर में क्या है फोर्टी परसेंट, फोर्टी से कम है, यानी थर्टी नाइन है यहाँ पे, तो यहाँ पे एक नंबर से ग्रुप रह गया। बट ठीक है, अभी चलो यहाँ पे हो तो गए फेल, बट यहाँ पे एक पॉजिटिव बात क्या रही कि यहाँ पे आपकी एक, एक है एग्जाम्पशन, ठीक है। एग्जाम्पशन क्या होती है, अगर आपके किसी भी पेपर में सिक्सटी या सिक्सटी से ज़्यादा आते हैं, देखो एग्जाम्पशन का सिनेरियो तब आता है जब आपका ग्रुप क्लियर नहीं हुआ, ठीक है। जैसे यहाँ ग्रुप क्लियर नहीं हुआ, फेल हो गए, ठीक है, तो यहाँ पे क्या है एग्जाम्पशन का सिनेरियो बीच में आ, आता है। वो ये होता है कि अगर मान लीजिए आपका ग्रुप क्लियर नहीं हुआ और किसी पेपर में आपके सिक्सटी या सिक्सटी से ज़्यादा आए हैं, तो नेक्स्ट तीन अटैम्प्ट तक, नेक्स्ट तीन अटैम्प्ट तक आपको वो पेपर देने की जरूरत नहीं है। यानी कि ये वाला पेपर क्या है कि नेक्स्ट टाइम आपको देने की जरूरत नहीं है। और याद रखिए कि जो एग्जाम्पशन है, ठीक है, वो कैरी फॉरवर्ड कितने टाइम के लिए होती है, तीन अटैम्प्ट के लिए, कैरी फॉरवर्ड ऑफ एग्जाम्पशन, ठीक है। ये आपको याद रखना है कि एग्जाम्पशन जो है मैक्सिमम तीन समय तक कैरी फॉरवर्ड होती है। जैसे मान लीजिए आप एग्जाम देते हैं नवंबर दो हज़ार इक्कीस में, एग्जाम्पशन कहाँ तक चलेगी, ठीक है, मई दो हज़ार बाईस, उसके बाद नवंबर दो हज़ार बाईस, फिर मई दो हज़ार तेईस, टू थाउजेंड थर्टीन, ठीक है, ट्वेंटी थ्री। तो यानी कि तीन बार तक मैक्सिमम एग्जाम्पशन कैरी फॉरवर्ड होती है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे पेपर तो हो गया था, क्या फेल, ग्रुप फेल हो गया था, ठीक है, बट हाँ यहाँ पे आपके मार्क्स एक पेपर में कितने हैं, सिक्सटी या सिक्सटी से ज़्यादा है। अब नेक्स्ट टाइम क्या है कि आपको जो बैलेंस मार्क्स है वो चाहिए, ठीक है, यानी कि नेक्स्ट टाइम क्या है कि आपका सिक्सटी वन आगे ऐड हो जाएगा और बाकी के जो बैलेंस मार्क्स हैं वो आपको चाहिए, ठीक है। पर ध्यान रखना है कि कम से कम फिर चालीस चाहिए और एग्रीगेट कितना बन जाए, फिफ्टी परसेंट बन जाए, और एक पेपर में आपके सिक्सटी वन वो आगे जाके काउंट हो जाएंगे। यानी कहने के बाद आपको ये वाला, ये वाला और ये वाला, ये तीन पेपर नेक्स्ट टाइम देने, ठीक है, और हर पेपर में 40 चाहिए, और एग्रीगेट फिर वही जोड़ लगा के देखेंगे, ठीक है, 61 पिछला हो गया और बाकी के पेपर में जो बैलेंस है वो चाहिए, तो टोटल जो है फिर वही 200 बन जाए, यानी 50% बन जाए। तो ये तो हुआ सिंगल ग्रुप का क्राइटेरिया, ठीक है, सिंगल ग्रुप में तो ऐसे होता है, ठीक है जी। नेक्स्ट होता है कि जहाँ पे आप देते हैं बोथ ग्रुप। आप ध्यान से समझिएगा, ठीक है, बोथ ग्रुप का क्या है कि फ़ायदा ही फ़ायदा होता है, यूजुअली नुकसान कोई नहीं होता, ठीक है। बोथ ग्रुप का क्या है, फ़ायदा ही फ़ायदा है, नुकसान कोई नहीं है। वो कैसे फ़ायदा है, मान लीजिए आपने दिया ग्रुप वन, साथ में दिया सेकंड ग्रुप। मान लीजिए ग्रुप वन में कितने मार्क्स हैं आपके, 49, 50, 51, 49, ये आपके कितने हो गए 199, ठीक है। अब सेकंड ग्रुप में आपके मार्क्स हैं 50, 52, 48, 51, तो यहाँ पे कितने मार्क्स आ रहे हैं आपके 201। अब देखिए फ़ायदा क्या है, वैसे अगर आप इंडिविजुअली देखेंगे तो आपका ये वाले ग्रुप में तो 50% बना नहीं, आउट ऑफ 400 आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं 199, तो यहाँ तो बच्चा क्या है फेल, ठीक है। बट दूसरे ग्रुप में क्या है कि बच्चे के मिनिमम मार्क्स हर पेपर में कितने हैं 40, और एग्रीगेट कितने बन रहे हैं 50% बन रहे हैं, तो ये ग्रुप तो क्लियर हो गया, ठीक है। अब होता क्या है कि इसके जो जो एक्स्ट्रा मार्क्स यानी एक एक नंबर एक्स्ट्रा है, ठीक है, वो इसमें जाके जुड़ जाता है। यानी कि जब आप दो ग्रुप देते हैं, दो ग्रुप देते हैं, ठीक है, तो मिनिमम आपको हर पेपर में फिफ्टी परसेंट फोर्टी परसेंट चाहिए, और एग्रीगेट अगर आपका कितना बन रहा है फिफ्टी परसेंट जो बन भी रहा है, तो आउट ऑफ एट हंड्रेड आपके मार्क्स कितने बन रहे हैं फोर हंड्रेड, तो यहाँ फिफ्टी परसेंट टोटल बन रहा है, तो बच्चा यहाँ भी पास है और यहाँ भी पास है, तो पास जो है वो दोनों जगह आप हो जाते हैं, दोनों ही जगह क्या है आप पास हो गए यहाँ पे, ठीक है। तो किस तरीके से पास हुए कि मिनिमम मार्क्स आपको फोर्टी चाहिए हर पेपर में, और दोनों ग्रुप का जो एग्रीगेट है, एक ग्रुप का आपका एग्रीगेट नहीं भी बन रहा पर दोनों ग्रुप का आपका एग्रीगेट कितना बन जाता है फिफ्टी परसेंट बन जाता है, तो आपके दोनों ग्रुप फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। तो चलिए एक सिचुएशन और लेते हैं जो थोड़ी सी ट्रिकी हो जाएगी, पर ध्यान से समझना आपने, ठीक है। अब मान लीजिए आप फिर बोथ ग्रुप दे रहे हैं, यहाँ पे फर्स्ट ग्रुप में आपके जो मार्क्स हैं, ठीक है, यहाँ फोर्टी नाइन है, यहाँ फिफ्टी है, यहाँ फिफ्टी वन है, यहाँ फोर्टी नाइन है, सेम वही सिचुएशन पहले वाली वन नाइन्टी नाइन। अब जो सेकंड ग्रुप में जो मार्क्स आए आपके वो आए हैं fifty, fifty two, forty eight, forty nine, ठीक है। और यहाँ पे आपके क्या है कि वन नाइन्टी नाइन मार्क्स हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली आपके जो मिनिमम मार्क्स है हर पेपर में वो तो फोर्टी परसेंट है ग्रुप वन में, ठीक है। पेपर में क्या है, हर पेपर में कितने फोर्टी परसेंट फोर्टी मार्क्स आ रहे हैं, और सेकंड में भी यही हो रहा है, बट एग्रीगेट आपका कहीं भी नहीं बन रहा, तो टोटल दोनों को एग्रीगेट लगा रहे हो फिफ्टी परसेंट तब भी नहीं बन रहा, तो बच्चा यहाँ भी फेल है और यहाँ भी फेल है, दोनों ही जगह क्या है फेल, ठीक है। एक सिचुएशन और देखते हैं हम आराम से, ठीक है, एक सिचुएशन और देखते हैं।
कि उसमें क्या होता है। मान लीजिए यहाँ बच्चे ने दिया फर्स्ट ग्रुप, यहाँ दिया सेकंड, यहाँ पे मार्क्स कितने आए 49, 50, 51, 52, ठीक है। तो यहाँ आपके आगे 202, ठीक है। और दूसरे में आए हैं आपके मान लीजिए 60, 60, 55 और 39, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अब मार्क्स कितने आ रहे हैं आपके, ठीक है, 60 और 60 120 और फिर 175 हो गए, ठीक है, फिर 39, यानी कि यहाँ पे आपके आ गए 214, 214 मार्क्स आ गए। आप ध्यान से समझिएगा हुआ क्या है, ठीक है, अब ध्यान से समझिए हुआ क्या है। यहाँ पे देखो पहली बात तो क्या है कि बच्चा यहाँ तो हो गया पास ग्रुप वन में। ग्रुप वन में कैसे पास हुआ, हर पेपर में उसके जो मिनिमम है वो 40 मार्क्स हैं और जो एग्रीगेट है वो कितना है 50% बन रहा है, यानी 400 में से 202 उसके आ रहे हैं, 200 नंबर कम से कम आ रहे हैं। अब नेक्स्ट में क्या हुआ, अगर देखा जाए टोटल तो दोनों का 400 क्रॉस कर रहा है, तो दोनों ग्रुप क्लियर होने चाहिए, बट दोनों ग्रुप क्लियर नहीं है। कैसे? क्योंकि देखिए इस ग्रुप में क्या हुआ कि आपके हर पेपर में 40 नंबर नहीं आए, तो किसी ग्रुप में आपके अगर 40 नंबर नहीं आ रहे तो पहली बात तो वो ग्रुप तो आपका हो गया फेल, ग्रुप तो क्या हो गया फेल, ये ग्रुप क्या हो गया फेल। बट हाँ पॉजिटिव बात यहाँ पे ये है कि जो सेकंड ग्रुप में बच्चा फेल है उसमें दो पेपर में क्या आई हैं एग्जम्पशन। मैंने बताया कि ये दो एग्जम्पशन क्या होती हैं, अगले तीन अटैम्प्ट तक ये कैरी फॉरवर्ड हो सकती हैं, यानी कि अगली बार आप पेपर देंगे तो आपके 120 नंबर तो है ही हैं, तो 20 नंबर तो है ही हैं, तो बाकी के बचे में आपके 40-40 नंबर भी ऐड हो जाते हैं, तब भी आप क्या हो जाएंगे पास, ठीक है, तब भी क्या हो जाएंगे आप पास। तो इस तरीके से क्या होता है कि ये होती हैं। तो यानी कहने का भाव ये हुआ कि मिनिमम पेपर जो है, मिनिमम जो मार्क्स है हर पेपर में वो आपको चाहिए 40 और पूरे ग्रुप में एग्रीगेट चाहिए 50%। अगर आपके पूरे ग्रुप में अगर 50% नहीं भी है चल जाएगा, अगर दूसरे ग्रुप के साथ मिला के अगर आप दो ग्रुप इकट्ठे देते हो, दोनों को मिला के एग्रीगेट जो है वो 50% बन जाए। पर ये ध्यान रखना है कि दोनों ग्रुप में फिर 40-40 नंबर हर पेपर में चाहिए। और ध्यान ये भी रखना है कि अगर आपका कोई ग्रुप क्लियर नहीं होता, किसी में 40 से कम नंबर आ जाते हैं, तो उस ग्रुप में क्या है कि अगर आपके किसी पेपर में 60 या 60 से ज़्यादा हैं तो वो जो एक्स्ट्रा मार्क्स है वो आगे कैरी फॉरवर्ड हो जाते हैं, ठीक है। आगे जाके आपको फिर जो बैलेंस मार्क्स हैं यानी कि मिनिमम 40 और एग्रीगेट 50% वो चाहिए, ठीक है, मिनिमम 40 और एग्रीगेट 50% है वो चाहिए, ठीक है। और जो आपकी एग्जाम्पशन है जिसमें बताया वो 3 बार तक कैरी फॉरवर्ड हो सकती है, ठीक है। और अगर वो 3 अटेम्प्ट के अंदर भी अगर आप ये 50% एग्रीगेट नहीं ला पाते तो नेक्स्ट टाइम क्या है कि फिर आपको जो पेपर जो है सारे के सारे वो नए सिरे से देने पड़ेंगे, क्योंकि आपकी एग्जाम्पशन जो है वो लैप्स कर जाती है। और मैं बता दूं कि जो मैंने आपको CA Intermediate में बताया है पासिंग परसेंटेज का criteria, same as it is criteria कहाँ अप्लाई होता है सीए फाइनल में।
ठीक है, तो I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। ऐसी videos जो है रूटीन की, जो आपके मतलब की videos है, हम रूटीन बेसिस पे बनाते हैं। ठीक है, और आपने अभी तक Channel Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में भी क्या है कि ऐसी हम videos आपके बेनिफिट के लिए बनाते रहेंगे। Thank you.